Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं साइनोसाइटिस क्या होता है। तो सर्दियों का मौसम चल रहा होगा आपके आसपास या आपके फैमिली मेम्बर में या फिर सोशली या कोई रिलेटिव में आपको बोल रहे होंगे कि मेरे को साइनस हो गया है और मेरे को नेज़ल ब्लॉकेज होते हैं, छींके बार बार आते हैं, सिर में दर्द बना रहता है, इसी के साथ साथ जो है बार बार छींके आते हैं और इस टाइप के कोल्ड हो रखा है, नाक बहुत बह रहे हैं या कफ हो रखा है, मेरे को साइनस हो गया है, ऐसे कुछ आपने सुना होगा। तो उसको साइनोसाइटिस क्या होता है और ये साइनस हो गया है क्या होता है, इसको जानते हैं पहले। देखिए, हमारे फेस का जो एक्सरे अगर कराते हैं, हमारे स्कल का एक्सरे कराते हैं, तो यहाँ पे कुछ कैविटीज़ होते हैं अंदर फेस के पास, ethmoidal, sphenoid and frontal and maxillary cavities होते हैं। कैविटीज़ यानी कि वो साइनस है जिसमें क्या होता है, एयर भरा रहता है, मतलब एयर के स्पेस के लिए होता है, हवा के लिए। लेकिन कोई भी कारण से वो जो लाइनिंग होते हैं, वहाँ के टिश्यूज़ होते हैं, वो सूज जाते हैं, तो उसमें से क्या होता है, पानी जैसा जो है म्यूकस निकलने लगेंगे या फिर कुछ इन्फेक्शन की वजह से वहाँ पे पस बनने लगेगा। तो ये क्या होता है कि वहाँ के एरिया सूज जाते हैं, जिसे कहते हैं साइनोसाइटिस, और उसके वजह से कुछ डिफ़िकल्टीज होने लगते हैं। तो साइनोसाइटिस क्या होता है, inflammation of the sinus cavities, ठीक है। तो हमारे फेस में कुछ साइनसिस होते हैं जो एयर फील्ड मतलब रहते हैं उसमें। अब वो साइनस क्या करता है, हमारे लिए क्यों हेल्पफुल रहता है, वो साइनस का क्या क्या काम क्या है। वो साइनस क्या करता है, जब भी आप एयर इनहेल करते हैं, बाहर से जब आप हवा इनहेल करते हैं एयर को, तो आपके बॉडी के नॉर्मल टेम्परेचर के एयर में वो कन्वर्ट करता है। यानी कि अगर गर्म हवा आप इनहेल करें तो वो क्या करता है, एक नॉर्मल टेम्परेचर में बना के तब आपको अंदर इनहेल कराता है। अदरवाइज़ ठंडी हवा आप इनहेल कर लेते हैं बहुत ज़्यादा तो भी प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर आप बहुत ज़्यादा गर्म हवा इनहेल कर लेते हैं या फिर बाहर से बहुत ज़्यादा डस्ट पार्टिकल आ रहे हैं, ये सारी चीज़ों में वो क्या करता है, हेल्पफुल रहता है, या तो फिल्ट्रेशन में एयर को या फिर एयर के टेम्परेचर को मेंटेन करने में। अब कोई भी कारण से, या तो बैक्टीरियल हो या फिर कोई वजह से क्या होता है कि वहाँ के लाइनिंग में सूजन हो जाता है, इन्फ्लेम्ड हो जाता है। अब देखिए इसमें कारण क्या-क्या हो सकते हैं। एक तो जो है कोल्ड एक्सपोजर की वजह से, या फिर जेनेटिकली ये प्रॉब्लम आते जा रहा है, या फिर क्या होता है कि कुछ मेडिकेशनल ट्रीटमेंट की वजह से, ठीक है, या कुछ एलर्जिक कंडीशन है उस केस में भी हो सकते हैं, या फिर नाक में मस्से पड़ गए हैं उस केस में भी हो सकते हैं, या फिर नाक का हड्डी टेढ़ा हो जाता है जिसे कहते हैं डेविएटेड नेज़ल जो होते हैं, या तो वो हो रखा है, नाक का हड्डी सेप्टम जो होता है टेढ़ा हो जाता है, उस केस में भी ये कंप्लेन आ सकता है, ठीक है। तो इसके कुछ सिम्टम्स आने लगेंगे, जैसे कि अगर वहाँ पे सूजन हो गया तो क्या होगा कि आपको हो सकता है नेज़ल ब्लैक ब्लॉकेज हो, ब्रीथिंग डिफ़िकल्टीज भी हो सकते हैं, बार बार छींके आएंगे, आपको कफ बन सकते हैं, और इसी के साथ साथ आपका जो साइनस होते हैं वहाँ पे हेडेक हो सकता है, फ्रंटल हेडेक हो सकता है, ठीक है। और इसी के साथ साथ आपको लगेगा कि गले में कुछ कफ निकलते आ, निकल रहा है, पोस्ट नेज़ल ड्रिप भी हो सकते हैं, लगेगा कि गले में कफ गिर रहा है, ठीक है। तो ये सारे कंडीशन हो सकते हैं। अब अगर आप इसमें कुछ इन्वेस्टिगेशन या डायग्नोसिस कराना चाहते हैं तो पीएनएस करा सकते हैं, पैरानेज़ल साइनस का एक्सरे करा सकते हैं, ठीक है। तो उसमें आपको हो सके तो नेज़ल ब्लॉकेज हो, पॉलिप की वजह से कोई मांस बन रहा हो, ठीक है, या फिर नाक का हड्डी सेप्टम जो होता है वो टेढ़ा हो रखा हो, ठीक है। तो ये सारे कंडीशन मिल सकते हैं, या फिर कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, या फिर कुछ अदर टेस्ट आपके डॉक्टर लिख सकते हैं। अब इसमें जानते हैं कि कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन है जो काफ़ी हेल्पफुल रहता है। आप बहुत ज़्यादा साइनोसाइटिस से परेशान हैं तो आप इस होम्योपैथिक दवाइयाँ को अकॉर्डिंग टू your symptoms लेते हैं तो बहुत हेल्पफुल रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं बहुत ही इफ़ेक्टिव साइलेशिया 200 पोटेंसी में आपको वीकली लेना है, मॉर्निंग में फोर ड्रॉप्स लेना है। सपोज संडे को लिए आपने मॉर्निंग में फोर ड्रॉप्स, तो नेक्स्ट संडे को फोर ड्रॉप्स लेंगे एम्प्टी स्टमक, ठीक है। और बीच में आप एक्यूट मेडिसिन लेंगे, जैसा आपका कंडीशन, साइलेशिया तो आप लेंगे ही लेंगे, लेकिन उसके साथ अगर आपको कुछ सिम्टम्स मिल रहे हैं, एक्यूट सिम्टम्स मिल रहे हैं, तो उस केस में भी इस मेडिसिन को कंटिन्यू करेंगे जो मैं बता रही हूँ। तो नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं, काली बाइक्रोम। बहुत ज़्यादा कोल्ड होता है, रात में एग्रावेशन बढ़ जाता है और उसमें बहुत ज़्यादा जो होता है नेज़ल डिस्चार्ज हो रहे हैं, येलोइश टाइप के डिस्चार्ज हो रहे हैं और उसमें स्मेल भी रहता है, आपके गले में बहुत ज़्यादा कफ बन रहे हैं, तो काली बाइक्रोम थर्टी पोटेंसी में बहुत ही हेल्पफुल रहता है। Two two drops three times लेंगे, ठीक है। और इसी के साथ अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट मेडिसिन की, पल्सटीला। अगर आपको जो होता है डिस्चार्ज होता है, ग्रीनिश येलोइश डिस्चार्ज हो रहे हैं और उसमें जो होता है नाक से जो निकल रहा है वो मतलब जलन नहीं कर रहा है, लेकिन नेजल डिस्चार्ज हो रहे हैं, जलन नहीं हो रहा है, पर्सन को बहुत ज़्यादा जो है थर्सलेसनेस होते हैं, ठीक है, तो बहुत इफ़ेक्टिव रहता है। पल्सटीला थर्टी पोटेंसी में two two drops three times a day लेंगे, बहुत ही इफ़ेक्टिव है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट मेडिसिन की। साइनोसाइटिस के कंप्लेन के साथ साथ नाक में ड्राइनेस हो रहा है, आपके नाक में पपड़ी टाइप के मतलब ड्राई हो जा रहे हैं, सैम्बुकस बहुत ही इफेक्टिव है, थर्टी पोटेंसी में two two drops three times a day लेंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं साइनोसाइटिस में सिनाप्सिस नाइग्रा का, जो बहुत ही इफेक्टिव है। उसमें क्या होता है, जैसे आप बाहर जा तो जैसे बाहर निकले आपको छींके आने लगे, आपको कोल्ड एक्सपोजर हुआ, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, आपको लगा समय two two drops three times a day लेंगे, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं मेडिसिन्स की जो है मतलब अचानक आप बाहर निकले, ठीक है, और जैसे एक्सपोजर हुआ डस्ट पार्टिकल से, धूल मिट्टी से, और लगातार आपको जो है साइनसाइटिस की कंप्लेन आने लगे, छींकें आने लगे, और नाक से जो डिस्चार्ज हो रहा है या गले में जो कफ निकल रहे हैं और नोज नेज़ल डिस्चार्ज हो रहे हैं, वो बहुत ही बर्निंग टाइप का ब्लेंड निकल रहा है, ठीक है। तो उस केस में आर्सेनिक एल्बम थर्टी पोटेंसी में जो है two two drops three times a day ले सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ Homeopathic मेडिसिन्स है। अब इसके अलावा भी और भी मेडिसिन्स है जिसमें क्या होता है, एक मेडिसिन्स ऐसे हैं जिसमें क्या होता है, लगातार स्नीजिंग हो रहे हैं आपको, मतलब कंटिन्यूस छींके आ रहे हैं, ठीक है, छींके आ रहे हैं कंटिन्यूस और आपको जो है स्टॉप ही नहीं हो रहे हैं। तो उसमें क्या करेंगे आप, जिसमें कंटिन्यूस छींके आ ही रहे हैं, कंटिन्यूस आप परेशान हो गए हैं, तो सबडीला बहुत ही हेल्पफुल रहता है। थर्टी पोटेंसी में आप two two drops three times a day लेंगे। इसी के साथ एमोन कार्ब थर्टी पोटेंसी में लेंगे, two two drops three times a day helpful रहता है ये दोनों मेडिसिन, ठीक है। एमोन कार्ब में क्या होता है कि इपिटेक्सिस भी हो सकता है छींकते छींकते। तो ये कुछ Homeopathic मेडिसिन है। अकॉर्डिंग टू द सिम्टम्स क्या होते हैं कि दवाइयाँ जो है पर्सन टू पर्सन चेंज हो जाते हैं, तो कोई भी मेडिकेशंस अपने डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही लें। और आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियोस में कोई और टॉपिक पे। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, और if it is then please like, subscribe and share. Bye bye.